Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सैकेंड ग्रेड के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में। इन क्वेश्चनों का आप लास्ट तक जरूर देखना, साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। आज का पहला क्वेश्चन है, लिली, सिरमा, सूखली तथा राकड़ प्रकार हैं। ये सभी किसके प्रकार हैं? लिली, सिरमा, सूखली, सूखली, राकड़, तो ये सभी मेवाड़ में मिट्टी के प्रकार हैं। अगला जो क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो उदयपुर चित्तौड़गढ़ में लाल काली मिट्टी है। उसके बाद में अलवर जयपुर में दोमट मिट्टी है। श्री गंगानगर हनुमानगढ़ में भूरी मिट्टी नहीं है। अगला है कोटा झालावाड़ में काली मिट्टी है। श्री गंगानगर हनुमानगढ़ में भूरी मिट्टी नहीं है। भूरी बलुई मिट्टी का निर्माण बालू का स्तूप से लूणी बेसिन में हुआ है, जिसके प्रमुख क्षेत्र है जालोर, पाली, नागौर, अजमेर, सीकर और झुंझुनू। अगला जो क्वेश्चन है, पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी अम्लीय और क्षारीय तत्वों से संसिक्त कैसे हो जाती है? पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी अम्लीय और क्षारीय तत्वों से संसिक्त कैसे हो जाती है? तो मिट्टी की निचली सतह से ऊपर की ओर कोशिकाओं द्वारा जल रिसाव से। पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी अम्लीय और क्षारीय तत्वों से संसिक्त इसलिए हो जाती है कि मिट्टी की निचली सतह से ऊपर की ओर कोशिकाओं द्वारा जल रिसाव होता है। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान की मिट्टी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन है वो सत्य है? तो नीचे दिए गए कूट है, उसमें देखिए दक्षिणी पूर्व भाग में बेसाल्ट के क्षण से क्षरण से काली मिट्टी का निर्माण होता है, सही है। अगला है, दक्षिणी भाग में फास्फेटिक सेलों के क्षरण से मिश्रित लाल मिट्टी का निर्माण होता है, ये दोनों कथन सही है। राज्य में काली मिट्टी दक्षिणी पूर्वी भाग कोटा, बूंदी, झालावाड़ जिलों में पाई जाती है। ये लावा निर्मित मृदा है। अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी राजस्थान में सबसे अधिक व विस्तृत क्षेत्र में पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी है? पश्चिमी राजस्थान में सबसे अधिक व विस्तृत क्षेत्र में पाई जाने वाली मिट्टी है रेतीली मिट्टी। अगला क्वेश्चन है, ऊसर भूमि किसे कहते हैं? तो खारी एवं लवणीय जो भूमि होती है उसे ऊसर भूमि बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, सिलिका सैंड या कांच बलुका के मुख्यतः प्रयुक्त किया जाता है। तो कांच उद्योग के अंदर सिलिका सैंड का उपयोग किया जाता है। ये थर्ड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, राज्य के किस जिले में एशिया के सबसे बड़े कृषि यांत्रिक फर्म की स्थापना की गई है? राज्य के श्री गंगानगर जिले में एशिया की सबसे बड़ी कृषि यांत्रिक फर्म की स्थापना की गई। राजस्थान में एशिया की सबसे बड़ी कृषि यांत्रिक फर्म की स्थापना श्री गंगानगर में की गई। सूरतगढ़ यांत्रिक कृषि फर्म गंगानगर एशिया का सबसे बड़ा यांत्रिक कृषि फर्म है। इसका क्षेत्रफल 12,410 वर्ग हेक्टेयर है। इसकी स्थापना 15 अगस्त 1956 में की गई थी। सोवियत संघ के सहयोग से स्थापित किया गया है। इसका मुख्य कार्य कृषि क्षेत्र में यंत्रों को बढ़ावा देना है। अच्छी नस्ल के पशुओं का कृषि कार्य में उपयोग करना इस यांत्रिक फॉर्म का मुख्य कार्य है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में चावल का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तो राजस्थान की बात करें तो सर्वाधिक जो चावल है वो हनुमानगढ़ जिले में उत्पादित होता है। राज्य में मानसून का जुआ किसे कहते हैं? कृषि को राजस्थान के अंदर मानसून का जुआ कहते हैं। प्रदेश की लगभग हर साल अनावृष्टि और असमान वर्षा जैसी प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है और वर्षा पर निर्भरता के कारण राज्य में बोए जाने वाले कृषि क्षेत्र एवं कृषि उत्पादन में वर्ष दर वर्ष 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 दर वर्ष उतार चढ़ाव होते रहते हैं। इन्हीं कारणों से राज्य में कृषि को मानसून का जुआ कहते हैं। यानी बदलाव ज़्यादा है बारिश में और जो कृषि में है उसे इसलिए राजस्थान का मानसून का जुआ कहते हैं कृषि को। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में कपास का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पर होता है? कपास सर्वाधिक गंगानगर जिले में होता है। मक्का उत्पादन का प्रमुख जिला युगम कौन सा है? तो उदयपुर राजसमंद है, वह मक्का उत्पादन में प्रमुख जिले हैं। पीटीआई थर्ड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। मक्का की हरी पत्तियों से बनाए गए चारे को साइलेज कहा जाता है। मक्के की जो हरी पत्ती होती है उससे जो बनाया जाता है उसे साइलेज बोला जाता है। माही कंचन, माही धवल मक्का की किस्म है। ये दो किस्म है, माही कंचन और माही धवल। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य की चार फसलों के अंतर्गत सिंचित क्षेत्र का प्रतिशत गिरते हुए क्रम में हमें बताना है। तो गेहूं, कपास, चन्ना व तिल। गेहूं, कपास, चन्ना व तिल। अगला क्वेश्चन है, जयपुर, चूरू, अजमेर और किशनगढ़ में से कौन सा एक शहर बीसलपुर परियोजना से जल प्राप्त नहीं करता है? तो देखिए, जयपुर करता है, चूरू नहीं करता है, अजमेर करता है, किशनगढ़ करता है बीसलपुर परियोजना का उपयोग, लेकिन चूरू इसका सही आंसर है जो बीसलपुर परियोजना से जल प्राप्त नहीं करता है। बीसलपुर परियोजना की जलापूर्ति बनास नदी से होती है और बीसलपुर परियोजना से टोंक, सवाईमाधोपुर, बूंदी में सिंचाई सुविधा अजमेर, ब्यावर, किशनगढ़, नसीराबाद, केकड़ी, सरवाड़, जयपुर आदि को पेयजल प्राप्त होता है। राजस्थान से कौन सी नहर सबसे पुरानी सिंचाई प्रणालियों के लिए जानी जाती है जो वर्ष 1928 में पूरी हुई थी, ताकि श्री गंगानगर जिले के उत्तरी पश्चिमी भाग की पूरी पूर्ति कर सके? तो इसका सही आंसर है गंग नहर। गंग नहर का निर्माण सतलज नदी पर वर्ष 1927 में महाराजा गंगा सिंह ने करवाया था और इस नहर की कुल लंबाई है दो सौ बानवे किलोमीटर। श्री गंगानगर जिले को सर्वाधिक लाभ होता है। ध्यान रहे कि महाराजा गंगा सिंह को आधुनिक भारत का भागीरथ भी कहते हैं। आधुनिक भारत का भागीरथ भी कहते हैं गंगा गंगा सिंह को। सतलज नदी पर वर्ष 1927 में महाराज महाराजा गंगा सिंह ने बांध का निर्माण कराया था और गंग नहर है वो लेकर के आए थे। अगला जो क्वेश्चन है, भीम सागर सिंचाई परियोजना किस जिले में स्थित है? भीम सागर सिंचाई परियोजना है वो झालावाड़ जिले में है। झालावाड़ जिले में भीम सागर सिंचाई परियोजना है। ये थर्ड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। खड़ीन वर्षा जल संग्रहण की परंपरा विधि पाई जाती है। खड़ीन वर्षा जल संग्रहण की परंपरा जैसलमेर जिले में पाई जाती है। पन्नालाल बारूपाल कैनाल का जल स्रोत है। पन्नालाल बारूपाल कैनाल का जल स्रोत है वो है हरिके बैराज बांध। अगला क्वेश्चन है, लिफ्ट परियोजना को पीने की पानी की आपूर्ति वाले शहरों से सुमेलित करना है। बांकली बांध से जालोर पानी पीता है। उसके बाद में सोम कमला अम्बा जो बनाया गया है बांध, उसमें डूंगरपुर पानी सप्लाई किया जाता है। मोरेल बांध से सवाईमाधोपुर और जाखम बांध से प्रतापगढ़ को पानी दिया जाता है। ये सभी सुमेलित है। अगला जो क्वेश्चन है, पांचना सिंचाई परियोजना किस जिले में स्थित है? पांचना सिंचाई परियोजना करौली जिले में स्थित है। पांचना बांध करौली में है। तो दोस्तों ये आज की क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सेकंड ग्रेड के लिए महत्वपूर्ण जीके के क्वेश्चनों के बारे में। 30 जुलाई को जो एग्जाम होने वाला है उस एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इन क्वेश्चनों का आप लास्ट तक जरूर देखना, साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। आज का पहला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य के पुनर्गठन से पूर्व सर्वप्रथम सन 1934 में ताम्र सामग्री की प्राप्ति का स्थान कौन सा है? यानी राजस्थान राज्य के पुनर्गठन से पहले की बात है, सर्वप्रथम 1934 में ताम्र सामग्री की प्राप्ति का स्थान कौन सा था? तो परबतसर तहसील का गांव था कुराड़ा, और परबतसर है वो नागौर जिले की तहसील है, उसका गांव था कुराड़ा, जहां पर ताम्र सामग्री प्राप्ति का स्थान है। अगला जो क्वेश्चन है, विश्व का सर्वश्रेष्ठ लिग्नाइट पाया जाता है। विश्व के सर्वश्रेष्ठ लिग्नाइट की बात करें तो पलाना में पाया जाता है। अगला जो क्वेश्चन है, रॉक फॉस्फेट राजस्थान के किन जिलों में पाया जाता है? रॉक फॉस्फेट की बात करें तो राजस्थान के उदयपुर, जैसलमेर और बांसवाड़ा जिलों में रॉक फॉस्फेट सर्वाधिक पाया जाता है। उत्पादन क्षेत्र की बात करें रॉक फॉस्फेट की तो उदयपुर में देखिए जामरकोटड़ा, सीसारमा, कानपुरा, भंडन व माटोन। जैसलमेर में बात करें तो बिरमानिया व लाठी क्षेत्र है। अगला है सीकर, जयपुर, अलवर, बांसवाड़ा में भी इनके भंडार है। राज्य में पहली बार 1966 में बिरमानिया जैसलमेर में इसका खनन प्रारंभ हुआ था। उसके बाद में जामरकोटड़ा उदयपुर में R S M D C द्वारा बेनिफिशियल सेंटर व F U effluent treatment plant लगाया गया था। ये जो क्षेत्र है, उत्पादन क्षेत्र, ये रॉक फॉस्फेट के लिए बताए गए हैं। जैसलमेर में बिरमानिया लाठी क्षेत्र, उदयपुर में जामरकोटड़ा, सीसारमा, कानपुरा, भंडर, बमाटोन। राज्य में पहली बार उन्नीस सौ छियासठ में बिरमानिया जैसलमेर में इनका प्रारंभ वो खनन प्रारंभ कर दिया था। जामरकोटड़ा में आर एस एम डी सी द्वारा बेनिफिशियल संयंत्र व एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट भी लगाया गया था। अगला क्वेश्चन है, वह खनिज जो मिट्टी की क्षारीयता का उपचार करने तथा स्वास्थ्य का निर्माण उद्योग क्षेत्र में काम आता है तो वह अधिकांशतः कहाँ पर पाया जाता है? बात करें वह खनिज जो मिट्टी की क्षारीयता का उपजाऊ उपचार करने तथा स्वास्थ्य व निर्माण उद्योग में काम आता है वह अधिकांशतः पाया जाता है नागौर जिले में। नागौर जिले में पाया जाने वाला जिप्सम लवणीय भूमि के उपचार में काम आता है, यानी कि फसल अच्छी हो इसलिए जिप्सम का भी छिड़काव है वो किया जाता है। तो यह नागौर जिले में जिप्सम सर्वाधिक निकाली जाती है, जो एक उपचार है, स्वास्थ्य का निर्माण उद्योग में भी काम आता है जिप्सम। अगला जो क्वेश्चन है, मैग्नीज का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? मैग्नीज सर्वाधिक उत्पादन है वो उदयपुर जिले में होता है। उसके बाद में निम्न में से राजस्थान का कौन सा शहर सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक है? सीमेंट सर्वाधिक चित्तौड़गढ़ जिले से उत्पादित की जाती है। ये आर एस में पूछा गया क्वेश्चन है, सेकंड ग्रेड 2011 में पूछा गया क्वेश्चन है कि राजस्थान कौन सा शहर है जहाँ पर सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक है, तो चित्तौड़गढ़ जिले में। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के एक शहर में पीले पत्थर की खान है और इस पत्थर को इसी शहर के नाम से भी जाना जाता है। यह शहर कौन सा है? जैसलमेर शहर के अंदर है, पीले पत्थर की एक खान है और इस शहर को, जैसलमेर शहर को भी पीला शहर कहते हैं। और नीला शहर है वो किसे कहते हैं, ये आप कमेंट में ज़रूर बताएं। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा जोड़ा है वो सुमेलित नहीं है, वो हमें देखना है। एक तरफ जिला दिया गया है, दूसरी तरफ सीसा व जस्ता खनन क्षेत्र दिए गए हैं। सवाई माधोपुर की बात करें तो सवाई माधोपुर का चौथ का बरवाड़ा है, सीसा जस्ता की खान है। बीकानेर में जामसर, उदयपुर में राजपुरा दरीबा जो असंगत है। उसके बाद में भीलवाड़ा में रामपुरा गुचा, ये सही है। उदयपुर में रामपुरा दरीबा की सीसा जस्ता की खान नहीं है, ये गलत है। अगला जो क्वेश्चन है, उससे पहले एक व्याख्या है कि राज्य में सीसा जस्ता के जो प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है ये इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए। जहाँ पर सीसा जस्ता के उत्पादक क्षेत्र है, राजसमंद में राजपुरा दरीबा, उदयपुर में जावर दरीबा, भीलवाड़ा में गुलाबपुरा अगुचा, रामपुरा अगुचा, सवाई माधोपुर में चौथ का बरवाड़ा, अलवर में गुड्डा किशोरी दास का, ये सभी उत्पादक क्षेत्र है सीसा जस्ता की। अगला जो क्वेश्चन है, कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है वो भी हमें पहचानना है। एक तरफ खनिज उत्पादन उत्पादक दिए गए हैं, दूसरी तरफ जिला दिया गया है। फेल्सपार खनिज की बात करें तो फेल्सपार है वो अजमेर में उत्पादन उत्पादन होता है। रॉक फॉस्फेट टोंक में नहीं निकलता है। वो वोलेस्टोनाइट सिरोही में होता है, टंगस्टन नागौर में होता है। रॉक फॉस्फेट की बात करें तो रॉक फॉस्फेट सर्वाधिक है वो उदयपुर में जामरकोटड़ा, सीसर, सीसरमा, बिंडर, मुद्रण, लाखरवास आदि जो उत्पादक क्षेत्र है उदयपुर के अंदर। जैसलमेर में है बिरमानिया लाठी क्षेत्र, सीकर में है करपुरा, बांसवाड़ा में सालो, सालोपेट। ये सभी रॉक फॉस्फेट के उत्पादक क्षेत्र है जहाँ पर सर्वाधिक भंडार है रॉक फॉस्फेट के। अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध ताजमहल के निर्माण में प्रयुक्त संगमरमर का खनन राजस्थान के किस जिले में होता है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि ताजमहल का जो निर्माण कराया था वो कौन से संगमरमर से तैयार करवाया था? तो नागौर से संगमरमर लेकर के गए थे, ताजमहल का निर्माण किया था उस टाइम। तो विश्व प्रसिद्ध एक ताजमहल है, उसका निर्माण संगमरमर के खनन के द्वारा किया गया था। वो नागौर जिले से संगमरमर का खनन है वो किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य को खनिजों का संग्रहालय कहा जाता है? भारत के किस राज्य को खनिजों का संग्रहालय कहते हैं? तो राजस्थान को। राजस्थान को खनिजों का संग्रहालय या अजायब घर कहा जाता है क्योंकि राजस्थान में लगभग इक्यासी प्रकार के खनिज पाई जाती है जो कि किसी भी राज्य में पाए जाने वाले खनिजों की तुलना में अधिक है। वर्तमान में इक्यासी में से सत्तावन खनिजों का खनन राजस्थान में होता है। अगला क्वेश्चन है, इंग्लैंड की महारानी मेरी मेरी की दिसंबर 1911 की भारत यात्रा के स्मरणार्थ क्वीन मेरी जनाना घाट का निर्माण किया गया था। तो ये मेरी क्वीन जो थी 1911 में भारत यात्रा में आई थी, क्वीन मेरी जनाना घाट का निर्माण कराया था इन्होंने, वो पुष्कर सरोवर के किनारे करवाया था क्वीन मेरी जनाना घाट। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की किस प्रसिद्ध झील पर नटनी का चबूतरा निर्मित है? राजस्थान की प्रसिद्ध झील है जिस पर नटनी का चबूतरा है तो वो है पिछोला झील। पिछोला झील का निर्माण चौदहवीं शताब्दी में राणा लाखा मेवाड़ के शासक थे, उनके शासनकाल में एक बंजारे द्वारा पिछोला गांव के निकट करवाया गया था। महाराणा उदय सिंह ने इसकी मरम्मत करवाई थी और इस झील उदयपुर नगर के पश्चिम में लगभग सात किलोमीटर की लंबाई में फैली हुई है। सीसरमा बुजड़ा नदियां इस झील को जलापूर्ति करती हैं। इस प्रसिद्ध झील पर नटनी का चबूतरा बना है और झील में स्थित दो टापुओं पर ज-, जगनिवास व जगमंदिर महल बने हुए हैं। पिछोला झील के किनारे चामुंडा माता का मंदिर स्थित है, जहां देवी के पद चिन्हों या पगलिया की पूजा की जाती है। पिछोला के किनारे उदयपुर का राजमहल बना हुआ है, यानी पिछोला के किनारे उदयपुर का राजमहल बना हुआ है। अगला क्वेश्चन है, वह झील जिसमें एक टापू पर आइसलैंड रिसोर्ट नामक होटल बनाया गया है, वह झील जिसमें एक टाप-, टापू पर है वो आइसलैंड रिसोर्ट नामक होटल बनाया है तो वो है झील जयसमंद। मुहाने के उद्गम, उद्गम की ओर नद-, चंबल नदी पर स्थित बांधों का सही क्रम कौन सा है? यानी मुहाने के उद्गम की ओर से चंबल नदी पर स्थित जो बांध है सबसे पहला आता है जवाहर सागर बांध, उसके बाद में राणा सागर बांध, फिर गांधी सागर बांध। चंबल नदी पर कुल चार बांध बनाए गए हैं जिसमें गांधी सागर बांध मध्य प्रदेश में होता है और राणा सागर राणा प्रताप सागर बांध वो चित्तौड़गढ़ में, जवाहर सागर बूंदी में और कोटा बैरेज कोटा में है। तो इनका जो क्रम है वो पूछा जाता है। सबसे पहले आता है जवाहर सागर जो एम, एमपी में है, उसके बाद राणा प्रताप सागर, फिर गांधी सागर, फिर लास्ट में आता है कोटा बैराज। अगला क्वेश्चन है सुमेलित करने वाला, इनमें से सुमेलित नहीं है वो हमें बताना है। थर्ड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। कोठारी, कोठारी जो नदी है उस पर मेजा बांध बना हुआ है, बनास पर बीसलपुर बांध बना है, माही पर माही बजाज सागर बांध बना है, जाखम पर उदय सागर बांध नहीं बना है, यह सुमेलित नहीं है। उदय सागर आयड़ नदी पर बना है, उदय सागर जो है बांध वो आयड़ नदी पर बना है, न कि उदय सागर पर। दोस्तों एक क्वेश्चन आपको ना, आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है राजस्थान में बहुधा सूखा एवं अकाल पड़ने का आधारभूत मुख्य कारण क्या है। राजस्थान के अंदर जो बहुधा सूखा पड़ता है, अकाल पड़ता है, उसका मुख्य कारण क्या है। तो अरावली का दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर स्थित होना एक मुख्य कारण है राजस्थान के अंदर सूखा पड़ना और अकाल पड़ना। अगला जो क्वेश्चन है, रेगिस्तान में उत्पन्न वायु भंवर क्या कहलाता है। रेगिस्तान के अंदर जो वायु भंवर उड़ते हैं उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें बबूलिया बोला जाता है। अत्यधिक गर्मी के कारण वायुमंडल में कहीं कहीं संवहनिक धाराओं की उत्पत्ति हो जाती है, जिससे वायु की भंवर व चक्रवात उत्पन्न होते हैं, इन्हें बबूलिया बोलते हैं। बबूलिया से प्रभावित क्षेत्र है उत्तरी पश्चिमी राजस्थान, गंगानगर, बीकानेर और बाड़मेर। सर्वाधिक बबूलिया बीकानेर जिले में आता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में जुलाई माह के वायु दाब मानचित्र में नौ सौ निन्यानवे मिलीबार रेखा किन किन जिलों से होकर के गुजरती है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नौ सौ निन्यानवे जो मिलीबार रेखा है वो किन किन जिलों से होकर के गुजरती हैं? जालोर, पाली, अजमेर और टोंक जिले से होकर के गुजरती हैं। नौ सौ सत्तानवे जो मिलीबार रेखा है वह जैसलमेर, बीकानेर और गंगानगर जिले से गुजरती हैं। और उन्नीस सौ, सॉरी, नौ सौ अट्ठानवे मिलीबार रेखा है वह बाड़मेर, जोधपुर, नागौर, चूरू जिले से होकर के गुजरती है। नौ सौ निन्यानवे जो मिलीबार रेखा है वह जालोर, पाली, अजमेर, टोंक जिले से गुजरती हैं। बाकी हजार जो मिलीबार रेखा है वह सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़, झालावाड़ जिले से गुजरती हैं। इनसे एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। और बाकी जो ये व्याख्या में जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं ये सभी क्वेश्चन पूछे गए क्वेश्चन हैं। अगला क्वेश्चन है, थार के मरुस्थल में न्यून वर्षा का कारण जिन पवनों की अरावली, अरावली के साथ समानांतरण है वे कौन सी हैं? तो अरब सागरीय मानसून। अगले, अगला जो क्वेश्चन है उससे पहले व्याख्या है कि अरब सागर जो मानसून है वह थार के मरुस्थल में न्यून वर्षा का कारण है। एक मुख्य कारण रहता है कि अरावली के जो समानांतर गुजर जाती है पवनें, उसकी वजह से थार में मरुस्थल में न्यूनतम बारिश होती है। ये अरब सागरीय मानसून आता है जो अरावली के बराबर में ही यानी समांतर में गुजर जाता है आगे, लेकिन राजस्थान में बारिश नहीं करता है। राजस्थान में दो प्रकार की मानसूनी पवनें अरब सागर की दक्षिणी पश्चिमी मानसून तथा बंगाल की खाड़ी की दक्षिणी पूर्वी मानसून पवनें आकर्षित होती हैं, क्योंकि अरावली की स्थिति के कारण अरब सागरीय मानसूनी पवनें बिना किसी अवरोध के कारण सीधी निकल जाती है और दक्षिणी पूर्वी मानसून यहाँ पहुँचने से पूर्व अपनी आर्द्रता है वो समाप्त कर देता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के जिस जिले में 21 जून को सूर्य की सीधी किरणें पड़ती है तो वह कौन सा जिला है? बांसवाड़ा जिला में सूर्य की 21 जून को सूर्य की सीधी किरणें पड़ती है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की किस झील को टोड रॉक के रूप में जाना जाता है? टोड रॉक नक्की झील को कहते हैं जो अजमेर जिले में है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी झील उदयपुर में नहीं है? उदयपुर में नहीं है। राजसमंद, फतेह फतेह सागर है, उदय सागर है, पिछोला है, लेकिन राजसमंद नहीं है, राजसमंद जिले में ही है राजसमंद झील। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की पवित्र झील कौन सी है? पुष्कर झील है अजमेर जिले के अंदर, जो राजस्थान की एक पवित्र झील मानी जाती है, पुष्कर से 11 किलोमीटर दूर है। हिंदुओं के तीर्थ राज के रूप में प्रसिद्ध पुष्कर झील में बावन घाट बनाए गए हैं। सबसे बड़ा घाट है महात्मा गांधी घाट, जिसे गो घाट भी बोला जाता है। यहाँ पर भारत का एकमात्र ब्रह्मा जी का मंदिर भी है और पुष्कर झील पर प्रतिवर्ष कार्तिक शुक्ल एकादशी से पूर्णिमा तक मेला भी लगता है। ये इंपॉर्टेंट है, कार्तिक शुक्ल एकादशी से पूर्णिमा तक मेला भी लगता है। अगला क्वेश्चन है, फोय सागर झील कहाँ पर स्थित है? फोय सागर झील अजमेर जिले में है और इस झील के निर्माण में अंग्रेज थे, वो फोए फोए थे अंग्रेज, इसलिए इस झील का नाम भी फोय सागर पड़ गया। और अठारह सौ इक्यानवे बानवे में अकाल राहत कार्यों के तहत करवाया गया था। और ये झील बांडी नदी पर स्थित है, ये इंपॉर्टेंट है, बांडी नदी पर स्थित है फोय सागर झील अजमेर जिले में। गड़सीसर सरोवर कहाँ स्थित है? गड़सीसर सरोवर जैसलमेर जिले में स्थित है। सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। इस, इसका निर्माण है, गड़सीसर सरोवर का निर्माण है वो जैसलमेर में राव रावल जो गड़सी सिंह थे उन्होंने करवाया था। यहाँ पर टिल्लों की पोल मुख्य द्वार है तथा किनारे पर जैसलमेर लोक संस्कृति संग्रहालय भी स्थित है। अगला क्वेश्चन है, कोलायत झील कहाँ पर स्थित है? कोलायत, कोलायत, कोलायत जो झील है वह बीकानेर जिले में स्थित है। सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। ये बीकानेर जिले में राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या पंद्रह पर स्थित है और एक प्राकृतिक झील है। यहाँ पर सांख्य दर्शन के प्रणेता कपिल मुनि की तपोस्थली भी रही है, जहाँ पर प्रतिवर्ष कार्तिक पूर्णिमा को मेला भरता है। कार्तिक पूर्णिमा को मेला भरता है, कपिल मुनि की झील है। अगला क्वेश्चन है, राजसमंद झील का निर्माण महाराणा राज सिंह ने कब करवाया था? यह भी सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। राजसमंद झील का निर्माण राज सिंह ने 1680 में करवाया था, 1680 एडी में करवाया था। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की कौन सी झील से प्राप्त नील हरित शैवाल से एन टू युक्त खाद प्राप्त होती है? सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन एसएसटी में। तो राजस्थान के अंदर ऐसी कौन सी झील है जिससे नील हरित शैवाल से एन टू खाद प्राप्त होती है, नाइट्रोजन युक्त खाद है वो प्राप्त होती है? तो मोती झील भरतपुर जिले से एन टू युक्त खाद है वो प्राप्त होती है। नील हरित शैवाल भी प्राप्त होती है इस झील से, मोती झील भरतपुर जिले में है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में संगमरमर का सर्वाधिक उत्पादन होता है। राजस्थान के अंदर सर्वाधिक संगमरमर का उत्पादन राजसमंद जिले से होता है। देश में राजस्थान का घिया पत्थर के उत्पादन में कौन सा स्थान है? घिया पत्थर में राजस्थान का प्रथम स्थान आता है।
राजस्थान से चुन्ना एवं चुन्ना पत्थर का आयात करने वाला राज्य कौन सा है? तो महाराष्ट्र एवं गुजरात है। राजस्थान से चुन्ना व चूना पत्थर आयात करता है महाराष्ट्र व गुजरात। अगला क्वेश्चन है, करौली जिला किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो लाल पत्थर के लिए करौली को जाना जाता है। सीकर में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला खनिज कौन सा है? तो कैल्साइट है, वो राज, राजस्थान के सीकर जिले से सर्वाधिक निकाला जाता है कैल्साइट। अगला क्वेश्चन है, संगमरमर की सबसे बड़ी प्रसिद्ध मंडी है वो कहाँ पर है? संगमरमर की सबसे बड़ी प्रसिद्ध मंडी है वो किशनगढ़ जिले अजमेर में है। राजस्थान के किस जिले में टंगस्टन पाया जाता है? यह सैकेंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है, rpsc में पूछा गया क्वेश्चन है, आर टेट में पूछा गया क्वेश्चन है कि संग, जो टंगस्टन है वो राजस्थान में किस जिले से निकाला जाता है? तो नागौर जिले से टंगस्टन सर्वाधिक निकाला जाता है। डेगानी, डेगाना जो भाकरी खान है, डेगाना भाकरी खान है नागौर में, वहां से टंगस्टन निकाला जाता है। वालदा क्षेत्र यानी सिरोही के अंदर वालदा गांव है जहां पर राजस्थान में टंगस्टन विकास निगम द्वारा खनन कार्य किया जा रहा है। उसके बाद में आता है राजस्थान में टंगस्टन वुल्फ्रेमाइट अयस्क से प्राप्त होता है। टंगस्टन है वो वुल्फे, वुल्फ्रेमाइट अयस्क से प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन है, स्टील ग्रेड चूना पत्थर के लिए प्रसिद्ध जिला कौन सा है? स्टील ग्रेड के लिए जैसलमेर जिला प्रसिद्ध है और सैकेंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। राज्य में सर्वाधिक चूना पत्थर का उत्पादन चित्तौड़गढ़ जिले में होता है और चुन, चूना पत्थर तीन वर्ग में प्राप्त होता है। एक तो होता है सीमेंट ग्रेड, एक होता है केमिकल ग्रेड, एक होता है स्टील ग्रेड। सीमेंट ग्रेड की बात करें तो चित्तौड़गढ़, बूंदी, पाली जिले में होता है। बाकी केमिकल ग्रेड की बात करें तो नागौर, जोधपुर में सर्वाधिक होता है। स्टील ग्रेड की बात करें तो सोनू क्षेत्र जैसलमेर में और चित्तौड़गढ़ में सर्वाधिक उत्पादन होता है। अगला जो क्वेश्चन है, चौदह N E L P blocks, one G V blocks, two nomination blocks एवं चार सी बी एम ब्लॉक्स संबंधित है, तो ये पेट्रोलियम अन्वेषण से संबंधित है। राजस्थान में खनिज तेल का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला तेल क्षेत्र का नाम क्या है? राजस्थान में खनिज तेल का सबसे अधिक उत्पादन करने वाले तेल क्षेत्र का नाम है मंगला, जो बाड़मेर में स्थित है। सैकेंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। दोस्तों क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट में जरूर बता दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि रिलेटेड क्वेश्चन ही मिलने वाले हैं। आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है, राणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना को हराया था? राणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना को हराया था? सैकेंड ग्रेड 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है। एग्रीकल्चर ऑफिसर 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो राणा सांगा ने बयाना के युद्ध में बाबर की सेना को हराया था और बयाना का जो युद्ध हुआ था वो हुआ था 1527 में और बयाना फिलहाल है वो भरतपुर जिले में है। इस युद्ध में राणा सांगा की विजय हुई थी और बाबर की हार हुई थी। अगला जो क्वेश्चन है, उदय सिंह के साथ चित्तौड़ छोड़ने के पश्चात पन्ना को किस स्थान पर आश्रय प्राप्त हो सका था? उदय सिंह के साथ चित्तौड़ छोड़ने के पश्चात पन्ना को किस स्थान पर आश्रय प्राप्त हुआ था? यानी उदय सिंह के साथ ने पन्ना ने चित्तौड़ छोड़ा था तो वह कौन से स्थान पर जाकर के रहने लगे थे? तो कुंभलगढ़ दुर्ग में रहने लगे थे। सेकंड ग्रेड 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन है, सोलह में मुगल सम्राट औरंगज़ेब तथा राणा राज सिंह के मध्य उत्पन्न कटुता का प्रमुख कारण क्या था? सोलह में मुगल सम्राट औरंगज़ेब तथा राणा राज सिंह के मध्य उत्पन्न कटुता का मुख्य कारण क्या था? 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है सेकंड ग्रेड में। कारण यह था कि राणा राज सिंह द्वारा औरंगज़ेब की हिंदू विरोधी नीति का प्रतिरोध करना यह एक मुख्य कारण था। राणा राज सिंह द्वारा औरंगज़ेब की हिंदू विरोधी नीति का प्रतिरोध किया था, इसलिए सोलह में मुगल सम्राट औरंगज़ेब तथा राणा राज सिंह के मध्य कटुता उत्पन्न हो चुकी थी। अगला जो क्वेश्चन है, औरंगज़ेब इस्लाम का कट्टर, सॉरी इसकी व्याख्या है, औरंगज़ेब इस्लाम का कट्टर समर्थक था और सोलह सौ उनहत्तर में उसने हिंदुओं के मंदिरों और पाठशालाओं का तोड़ने की अनुमति दी थी और साथ में सोलह सौ उन्यासी में उसने हिंदुओं पर जजिया कर भी लगा दिया था। इन सभी घटनाओं के फलस्वरूप राज सिंह ने औरंगज़ेब का विरोध करना शुरू कर दिया था, इसलिए इनका एक प्रतिरोध हुआ था। तो ये इसकी व्याख्या थी कि राज सिंह ने औरंगज़ेब का विरोध किया था क्योंकि मंदिर तोड़ रहे थे, पाठशालाएँ तोड़ रहे थे, हिंदुओं पर जजिया कर भी लगाया था। अगला जो क्वेश्चन है, चित्तौड़ का राणा रतन सिंह था। चित्तौड़ का राणा रतन सिंह गुहिल वंशीय शासक था, गुहिल वंशीय शासक था। अगला जो क्वेश्चन है, अकबर द्वारा महाराणा प्रताप से मैत्री स्थापित करने के लिए गठित तृतीय शिष्टमंडल का नेतृत्व किसने किया था? तो भगवंत दास ने नेतृत्व किया था। अगला जो क्वेश्चन है, राणा सांगा व बाबर के मध्य निर्णायक युद्ध कब हुआ था? राणा सांगा व बाबर के मध्य निर्णायक युद्ध 1527 में हुआ था और ये question second grade R S second grade 2010-11 police में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। राणा सांगा और बाबर के मध्य निर्णायक युद्ध जो खानवा का युद्ध हुआ था 17 मार्च 1527 को खानवा के मैदान में राणा सांगा और बाबर की सेनाओं के मध्य युद्ध हुआ था, जिसमें बाबर की हार हुई थी। अगला जो क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से राजपूत सरदार खानवा के युद्ध में बाबर के विरुद्ध राणा सांगा के पक्ष में लड़े थे? सही उत्तर का हमें चयन करना है। तो राजा भारमल इडर व वीरमदेव मेड़तिया ये दोनों लड़े थे, तो एक दो ऑप्शन है वो सही है। कर्नल जेम्स टोड के अनुसार खानवा के युद्ध में राणा सांगा की सेना में तिहत्तर उच्च श्रेणी के राजा व नौ राव एवं एक सौ चार बड़े सरदार शामिल थे खानवा के युद्ध में। अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़गढ़ आक्रमण के समय अलाउद्दीन खिलजी के साथ कौन सी कौन सा कवि था? चित्तौड़गढ़ में आक्रमण हुआ था उस समय अलाउद्दीन खिलजी के साथ में अमीर खुसरो था, जो एक कवि था अमीर खुसरो। यह बात 1303 की है। अलाउद्दीन खिलजी ने मेवाड़ के राणा रतन सिंह पर आक्रमण किया था और इस दौरान सुल्तान के साथ प्रसिद्ध लेखक कवि अमीर खुसरो भी था। खजाइन उल फतुह में अमीर खुसरो ने इस युद्ध का आंखों देखा वर्णन भी किया है। अगला क्वेश्चन है, हरमाड़ा का युद्ध कब हुआ था? हरमाड़ा का युद्ध कब हुआ था? शेरशाह के सेनानायक हाजी खां और उदय सिंह के मध्य हुआ था। शेरशाह के सेना नायक हाजी खां और उदय सिंह के मध्य हरमाड़ा का युद्ध हुआ था। पंद्रह सौ सत्तावन में उदय सिंह व मेवाड़ के हाजी खां के मध्य हरमाड़ा का युद्ध हुआ, जिसमें हाजी खां की विजय हुई थी। अगला क्वेश्चन है, किस किले को जीतने के क्रम में अकबर को जयमल एवं फतेह के प्रबल विरोध का सामना करना पड़ा था? किस युद्ध को जीतने के क्रम में अकबर को जयमल एवं फतेह के प्रबल विरोध का सामना करना पड़ा था? तो चित्तौड़ में। अगला जो क्वेश्चन है, जोधपुर में आर्य समाज की स्थापना किसके शासक के शासनकाल में की गई थी? जोधपुर में आर्य समाज की स्थापना महाराजा जसवंत सिंह द्वितीय के काल में की गई थी। फर्स्ट ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप ने कितने वर्षों तक शासन किया था? महाराणा प्रताप ने 24 वर्षों तक शासन किया था। पंद्रह से लेकर के पंद्रह तक महाराणा प्रताप ने शासन किया था। अगला क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप के समय अकबर ने शाहबाज खां को कितनी बार मेवाड़ पर आक्रमण के लिए भेजा था? तो महाराणा प्रताप के समय अकबर ने शाहबाज खां को तीन बार मेवाड़ पर आक्रमण करने के लिए भेजा था। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी के जालोर विजय के समय वहां का शासक कौन था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने जब जालोर पर विजय किया था तो जालोर में कान्हड़देव का शासक था। अगला जो क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण क्यों किया, किया था? क्योंकि हमीर द्वारा सुल्तान के विद्रोहियों को शरण दी थी, इसलिए अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था। और रणथंभौर के शासक हमीरदेव ने मंगोल विद्रोहियों मोहम्मद शाह एवं कहबरू को अपने यहाँ शरण दी थी। अगला जो क्वेश्चन है, ग्यारह सौ इक्यानवे और बानवे में तराइन के युद्ध में किस चौहान शासक को आक्रमणकारी साहिबुद्दीन गोरी से लड़ना पड़ा था? तो पृथ्वीराज तृतीय चौहान शासक था पृथ्वीराज तृतीय। ये सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, रणथंभौर के हमीरदेव के विरुद्ध किस मुस्लिम सेनानायक ने खिलजी सेना का नेतृत्व किया था? तो नुसरत खान ने खिलजी सेना का नेतृत्व किया था रणथंभौर के हमीरदेव के विरुद्ध जब युद्ध हुआ था उस समय। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन के आक्रमण के समय रणथंभौर का शासक कौन था? हमीरदेव चौहान था रणथंभौर का शासक जब अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था। सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी ने 1301 में रणथंभौर पर आक्रमण किया और इस युद्ध में हमीर के सेनापति रणमल व रत्तीपाल के विश्वासघात के कारण हमीर पराजित हुआ था, जिसके फलस्वरूप उसकी महारानी रंगदेवी ने राजस्थान के इतिहास का प्रथम जौहर किया था। और हमीर के बारे में एक कहावत है कि तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार।
अगला क्वेश्चन है, किस चौहान शासक ने अजमेर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनाया था? सैकेंड ग्रेड 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है। अजय राज ने, अजय राज एक चौहान शासक था जिसने अजमेर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनाया था। अगला क्वेश्चन है, तराइन का द्वितीय युद्ध लड़ा गया था मोहम्मद गोरी व पृथ्वीराज चौहान तृतीय के मध्य लड़ा गया था। सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है, तराइन का द्वितीय युद्ध मोहम्मद गोरी पृथ्वीराज चौहान के मध्य लड़ा गया था। दो युद्ध हुए थे ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे में। दोस्तों क्वेश्चन आपको आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है सोनारगढ़ दुर्ग। सोनारगढ़ दुर्ग है वो किस श्रेणी का दुर्ग है? दानव दुर्ग, दानव दुर्ग की श्रेणी का दुर्ग है सोनारगढ़ दुर्ग। राजस्थान के दुर्गों को प्रमुखतः छह भागों में बांटा गया है, यानी छह श्रेणियां बताई गई हैं। राजस्थान के अंदर अलग अलग दुर्ग हैं तो वो कौन कौन सी श्रेणी में आते हैं, छह श्रेणियां बताई गई हैं। गिरी दुर्ग जिनको पर्वत दुर्ग भी कहते हैं, चित्तौड़गढ़ में जो दुर्ग है एक कुंभलगढ़ दुर्ग है, मेहरानगढ़ दुर्ग है, अचलगढ़ दुर्ग है, तारागढ़ दुर्ग है, नाहरगढ़ आमेर का जो दुर्ग है, जयगढ़ दुर्ग है, शेरगढ़ दुर्ग है, ये सभी दुर्ग है वो गिरी दुर्ग की श्रेणी में आते हैं। तो चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, मेहरानगढ़, अचलगढ़, तारागढ़, नाहरगढ़, आमेर का दुर्ग और जयगढ़, शेरगढ़, ये सभी गिरी दुर्ग है। उसके बाद में बात करें जल दुर्ग, जल से घिरा हुआ दुर्ग होता है वह जल दुर्ग कहलाता है। गागरोन झालावाड़ का दुर्ग है वो जल दुर्ग है। कालीसिंध व आहू नदी के संगम पर है। शेरगढ़ दुर्ग है वो बारह में है जो एक जल दुर्ग की श्रेणी में आता है। भैंसरोडगढ़ दुर्ग है चित्तौड़गढ़ में जो एक जल दुर्ग की श्रेणी में आता है। अगला क्वेश्चन है धानव दुर्ग। धानव दुर्ग वह होता है जिसके चारों ओर मरुस्थल से घिरा हुआ हो, जैसे बीकानेर का किला है वह एक दानव दुर्ग है, भटनेर का किला दानव दुर्ग है, जैसलमेर का किला दानव का दुर्ग है, नागौर का किला, चूरू का किला, बाड़मेर का किला, ये सभी दानव दुर्ग की श्रेणी में आते हैं। अगला है स्थल दुर्ग। स्थल दुर्ग की बात करें तो ईंटों व प्रस्तर से निर्मित दुर्ग होता है वह स्थल दुर्ग होता है। जूनागढ़ है बीकानेर का, पोकरण का किला है जैसलमेर वाला, ये दोनों स्थल दुर्ग है। उसके बाद में बात करें पारिख दुर्ग की। पारिख दुर्ग वह होता है जिसके चारों ओर गहरी खाई हो, जैसे लोहागढ़ का किला, भरतपुर का जो किला है लोहागढ़ का किला, वह पारिख दुर्ग की श्रेणी में आता है। उसके बाद में बात करें वन दुर्ग, चारों ओर वनों से घिरा हुआ दुर्ग होता है वह वन दुर्ग कहलाता है। और रणथंभौर का किला सवाईमाधोपुर के अंदर है, ये एक वन दुर्ग की श्रेणी में आता है। अगला क्वेश्चन है कुचामन, कुचामन दुर्ग किस जिले में स्थित है? तो कुचामन की बात करें तो कुचामन एक नागौर में दुर्ग है, कुचामन दुर्ग। ये थर्ड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन सेकंड ग्रेड में पूछा गया है कि बीकानेर के प्रसिद्ध किले का निर्माणकर्ता किसे माना जाता है? यानी बीकानेर का जो जूनागढ़ दुर्ग है उसका निर्माण किसने किया था? तो राय सिंह ने किया था। बीकानेर के किले को जूनागढ़ दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है और इस किले के दरवाजे पर जयमल व फतेह की गजारूढ़ मूर्तियां स्थित हैं। जयमल और फतेह की मूर्तियां भी हैं जूनागढ़ किले के आगे बीकानेर में। अगला जो क्वेश्चन है वह प्रसिद्ध राजपूत राजा कौन था जिसने राजस्थान में सर्वाधिक दुर्गों का जीर्णोद्धार व निर्माण करवाया था? राजस्थान का वह राजपूत राजा कौन था जिसने राजस्थान में सर्वाधिक दुर्ग बनाए थे? तो महाराणा कुंभा ने बताया है कि बत्तीस किलों का निर्माण करवाया था। यानी सर्व, सर्वाधिक महाराणा कुंभा ने किले बनाए थे राजस्थान में, बत्तीस किलों का निर्माण कराया था। और महाराणा कुंभा एक प्रख्यात वास्तुविद भी थे। महाराणा कुंभा एक प्रख्यात वास्तुविद थे जिन्होंने बत्तीस किलों का निर्माण करवाया था। अगला क्वेश्चन है, जल दुर्ग कहाँ पर है? जल दुर्ग है वो काली सिंध आहू नदियों के संगम पर स्थित है। गागरोन का दुर्ग वह एक जल दुर्ग की श्रेणी में आता है। यह झालावाड़ जिले में स्थित है। ये दुर्ग आहू व काली सिंध नदियों के संगम पर स्थित है। दुर्ग में हमीदुद्दीन चिश्ती, मीठे शाह की दरगाह भी है और दुर्ग में संत पीपा की समाधि भी स्थित है। यानी गागरोन दुर्ग दुर्ग के अंदर है वो संत पीपा की समाधि भी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, तिम्मनगढ़ का किला कहाँ पर स्थित है? तिम्मनगढ़ का किला इंपॉर्टेंट है क्योंकि करौली जिले के अंदर है तिम्मनगढ़ का किला। इस दुर्ग का निर्माण बयाना के महाराज विजयपाल के पुत्र त्रिभुवनपाल या तिम्मनपाल ने ग्यारहवीं शताब्दी में करवाया था और करौली में मंडरायमल मंडरायल दुर्ग भी स्थित है, जो ग्वालियर दुर्ग की कुंजी भी कहलाता है। यहाँ मर्दान शाह की मस्जिद है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यह है कि मर्दान शाह की मस्जिद कहाँ पर है? तिम्मनगढ़ का किला करौली में। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का एकमात्र दुर्ग जो मुस्लिम दुर्ग निर्माण पद्धति से बना हुआ है, मैगजीन दुर्ग है अजमेर के अंदर। वह एक मुस्लिम दुर्ग निर्माण की जो पद्धति है उसके आधार पर बनाया गया है मैगजीन दुर्ग। ये आरएस में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, विजय स्तंभ किस किले में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विजय स्तंभ भी इंपॉर्टेंट है और ये भी इंपॉर्टेंट है कि ये किस किले में स्थित है विजय स्तंभ। तो ये चित्तौड़गढ़ के किले में स्थित है विजय स्तंभ। अब देखिए, स्तंभ है जो विजय स्तंभ, उसका निर्माण कुंभा ने सारंगपुर के युद्ध में चौदह सौ सैंतीस में मालवा के शासक महमूद खिलजी पर विजय के उपलक्ष्य में बनाया था। इसे भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश भी कहते हैं। महाराणा कुंभा द्वारा निर्माण कराया गया था विजय स्तंभ का चित्तौड़गढ़ के किले में। और सारंगपुर के युद्ध हुआ था चौदह सौ सैंतीस में, उसमें मालवा के शासक महमूद खिलजी को हराया था और विजय के उपलक्ष्य में यह विजय स्तंभ है वो बनाया था। भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश भी है। अगला क्वेश्चन है, भटनेर का दुर्ग किस जिले में है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भटनेर का दुर्ग है वो हनुमानगढ़ जिले में है और उत्तरी सीमा के प्रहरी के रूप में विख्यात है। इस किले का निर्माण भूपत भाटी ने करवाया था और तैमूर के अपनी आत्मकथा तुजुक ए तैमूरी में इस किले के बारे में लिखा है कि मैंने इतना मजबूत व सुरक्षित किला पूरे हिंदुस्तान में नहीं देखा है। तुजुक ए तैमूरी ने लिखा है अपनी पुस्तक में कि मैंने इतना मजबूत व सुरक्षित किला पूरे हिंदुस्तान में नहीं देखा है। भूपत भाटी ने बनवाया था भटनेर का किला हनुमानगढ़ में। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में किस किले के पास जैविक उद्यान स्थित है? नाहरगढ़ का जो किला है उसके पास में जैविक उद्यान है।
अगले जो क्वेश्चन है, जैसलमेर में 1550 में वहाँ के शासक लूणकर्ण ने के समय अर्धशाखा हुआ था, क्योंकि इसमें केसरिया तो हुआ था किंतु जौहर नहीं हुआ था। जैसलमेर में 1550 में वहाँ के शासक लूणकर्ण के समय अर्धशाखा हुआ था, क्योंकि केसरिया तो हुआ था किंतु जौहर नहीं हुआ था। तीसरा अर्धशाखा कंधार के शासक अमीर अली व राव लूणकर्ण के बीच हुए युद्ध के समय हुआ था। यह शाखा अर्धशाखा कहलाता है। इसमें वीरों ने केसरिया तो किया किंतु जौहर नहीं हुआ था। गुब्बारा, नुसरत, नागपल्ली, गजक नाम है। ये सभी किसके नाम है? गुब्बारा, नुसरत, नागपल्ली व गजक। ये जोधपुर दुर्ग की तोपों के नाम है। गुब्बारा, नुसरत, नागपल्ली और गजक, ये जोधपुर के तोपों, जोधपुर दुर्ग के अंदर जो तोप है उनके नाम है। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद खिलजी प्रथम ने राजस्थान के किस किले में एक कोट का निर्माण करवाकर उसका नाम मुस्तफ़ाबाद रखा था? तो गागरोन दुर्ग का नाम। गागरोन का किला झालावाड़ में स्थित है और काली सिंध और आहू नदियों के संगम पर स्थित है। यह किला जलदुर्ग की श्रेणी में आता है और चौदह में महमूद खिलजी ने इस पर विजय प्राप्त कर इसका नाम मुस्तफ़ाबाद रखा था। किले में सूफी संत मीठे शाह की दरगाह भी है, हमीद हमीमुद्दीन चिश्ती की दरगाह है और औरंगजेब द्वारा निर्मित बुलंद दरवाजा भी है गागरोन दुर्ग में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित स्थानों को आगे उनके संबंधित जो दुर्ग है उनका सही युग्म कौन सा है वो हमें देखना है। जैसलमेर में मेहरानगढ़ नहीं है, जोधपुर में है मेहरानगढ़। उसके बाद में जूनागढ़ बीकानेर में है, जोधपुर में नहीं है। शेरगढ़ कोसवर्धन सही है और बीकानेर सोनारगढ़ ये गलत है। जैसलमेर का जो किला है वो सोनारगढ़ का किला है। उसके बाद में जोधपुर का किला मेहरानगढ़, मयूर ध्वजगढ़, मोर ध्वजगढ़ या गढ़ चिंतामणि है। बीकानेर में जूनागढ़ का किला है और लालगढ़ का किला है। अगला जो क्वेश्चन है वो है किले, किलों के युग में तारागढ़ किले के नाम से जाने जाते हैं, तारागढ़ किले के नाम से जाने जाते हैं तो बूंदी और अजमेरू दुर्ग, यानी बूंदी में एक दुर्ग है और एक अजमेर में है, दो दुर्ग है जिन, जिनका नाम सेम है तारागढ़ किला। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में चित्तौड़गढ़ के पश्चात सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट कौन सा है? राजस्थान में चित्तौड़गढ़ के पश्चात सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है जैसलमेर का किला, जिसके अंदर लोग अभी भी रहते हैं। लिविंग फोर्ट इसलिए बोला जाता है क्योंकि अभी भी वहाँ पर लोग अपना निवास करते हैं, बसते हैं। राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में भी रहते हैं और उसके बाद में जैसलमेर के किले में भी रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, झालरापाटन में नवलखा दुर्ग की नींव किसने रखी थी? झालरापाटन में नवलखा दुर्ग है, उसकी नींव पृथ्वी सिंह ने रखी थी। उसके बाद में है कवि श्यामलदास के अनुसार मेवाड़ के कुल चौरासी दुर्गों में से महाराणा कुंभा ने कितने दुर्गों का निर्माण करवाया था? कवि श्यामलदास कहते हैं कि मेवाड़ में चौरासी खंभों में से महाराणा कुंभा ने बत्तीस खंभों का निर्माण करवाया था।
अगला जो क्वेश्चन है वह है कि वह किला जिसमें एक जैसे नौ महल है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नाहरगढ़ या सुदर्शनगढ़ दुर्ग है, उसके अंदर नौ महल एक जैसे हैं। rpsc में पूछा गया क्वेश्चन है, सवाई माधो सिंह द्वितीय ने अपनी नौ पासवान रानियों के लिए एक जैसे नौ महल बनवाए थे। इस दुर्ग का निर्माण सवाई जय सिंह ने सत्रह में करवाया था। इसे सुदर्शनगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। सुदर्शनगढ़, नाहरगढ़। सवाई माधो सिंह द्वितीय ने नौ पासवान रानियों के लिए नौ महल बनवाए थे और इस दुर्ग का निर्माण जय सिंह ने सत्रह में करवाया था। अगला क्वेश्चन है, मुगल शैली में राय सिंह द्वारा निर्मित दुर्ग कौन सा है? थर्ड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है, आरएस में भी पूछा गया क्वेश्चन है कि मुगल शैली में राय सिंह द्वारा निर्मित दुर्ग कौन सा है? तो जूनागढ़ बीकानेर का किला है। इस किले में हाथियों पर सवार जयमल राठौड़ व फतेह सिसोदिया की मूर्तियां हैं। इस किले में हर मंदिर, हर मंदिर भी स्थित है, हर मंदिर है जूनागढ़ किले बीकानेर में। अगला क्वेश्चन है, किस किले का निर्माण महाराणा कुंभा ने अपनी पत्नी के लिए करवाया था? कुंभलगढ़ दुर्ग राजसमंद में है, जिसका निर्माण महाराणा कुंभा ने अपनी पत्नी के लिए करवाया था। अगला क्वेश्चन है, महाराणा कुंभा द्वारा निर्मित कीर्ति स्तंभ कहाँ पर स्थित है? चित्तौड़गढ़ किले में स्थित है कीर्ति स्तंभ। महाराणा कुंभा द्वारा निर्मित कीर्ति स्तंभ चित्तौड़गढ़ किले में स्थित है। मेवाड़ के महाराणा कुंभा ने चौदह सौ तैंतीस से अड़सठ के मध्य अपना जो काल पूरा किया था, उसमें मालवा विजय हुआ था चौदह सौ सैंतीस में। उसमें मालवा विजय के बाद चित्तौड़गढ़ दुर्ग में 1440 से 1448 के मध्य विजय स्तंभ या कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाया था, जिसके मुख्य शिल्पकार थे जेता और उसके पुत्र नापा, पोमा और पूंजा थी। उसकी ऊंचाई है 120 फीट, यहाँ पर नौ मंजिला है। इसे भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश भी कहते हैं। यानी कि दोस्तों लगभग क्वेश्चन यही आता है कि विजय स्तंभ किसने बनवाया, कहाँ पर है, कौन से किले में है, कब बनवाया था, किस लिए बनवाया था, उसकी ऊंचाई कितनी है, कितना मंजिल है, शिल्पकार कौन है, इसे उपनाम क्या है, भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश इसका उपनाम है। तो ये क्वेश्चन बनते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं इस व्याख्या से, तो व्याख्या जरूरी है। क्वेश्चन है, राणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना को हराया था? राणा सांगा ने कौन से युद्ध में बाबर की सेना को हराया था? तो बयाना के युद्ध के अंदर है वो राणा सांगा ने बाबर की सेना को हराया था। बयाना भरतपुर में है। पंद्रह सौ सत्ताईस में बयाना का जो युद्ध हुआ था और भरतपुर जिले में है बयाना। इस युद्ध में राणा सांगा की विजय हुई थी। अगला जो क्वेश्चन है, उदय सिंह के साथ चित्तौड़ छोड़ने के पश्चात पन्ना को किस स्थान पर आश्रय प्राप्त हो सका था? उदय सिंह के साथ चित्तौड़गढ़ छोड़ने के पश्चात पन्ना को कुंभलगढ़ पर आश्रय प्राप्त हो सका था। कुंभलगढ़ स्थान पर आश्रय प्राप्त हुआ था। सही आंसर कुंभलगढ़ होगा। अगला क्वेश्चन है, सोलह सौ उन्यासी में मुगल सम्राट औरंगजेब तथा राणा राज सिंह के मध्य उत्पन्न कटुता का प्रमुख कारण क्या था? सोलह में मुगल सम्राट औरंगज़ेब तथा राणा राज सिंह के मध्य उत्पन्न कटुता का प्रमुख कारण राणा राय राज सिंह द्वारा औरंगज़ेब की हिंदू विरोधी नीति का प्रतिरोध करना था। औरंगज़ेब इस्लाम का कट्टर समर्थन था। सोलह में उसने हिंदुओं के मंदिरों व पाठशालाओं को तोड़ने की अनुमति दी थी। साथ ही सोलह में उसने हिंदुओं पर जजिया कर लगाया था। इन सब घटनाओं के फलस्वरूप राज सिंह ने औरंगज़ेब का विरोध करना शुरू कर दिया था। अगला क्वेश्चन है, चित्तौड़गढ़ का राणा रतन सिंह था। चित्तौड़ का राणा रतन सिंह था, गुहिल वंशीय था, गुहिल वंश से संबंधित था चित्तौड़गढ़ का राणा रतन सिंह। अगला क्वेश्चन है, अकबर द्वारा महाराणा प्रताप से मैत्री स्थापित करने के लिए गठित तृतीय शिष्टमंडल का नेतृत्व किसने किया था? तो तृतीय शिष्टमंडल का नेतृत्व भगवान दास ने किया था। इसका सही आंसर भगवान दास होगा। ये क्वेश्चन भी सेकेंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला जो क्वेश्चन है, राणा सांगा व बाबर के मध्य निर्णायक युद्ध कब हुआ था? राणा सांगा व बाबर के मध्य निर्णायक युद्ध 1527 में हुआ था। 17 मार्च 1527 को खानवा के मैदान में राणा सांगा व बाबर की सेनाओं के मध्य युद्ध हुआ था, जिसमें बाबर हैं वो जीत चुका था। अगला जो क्वेश्चन है, रूपाजी एवं कृपाजी धाकड़ नामक दो किसान किस कृषक आंदोलन के दौरान शहीद हुए थे? रूपाजी एवं कृपाजी धाकड़ हैं, दो किसान थे, ये कौन से कृषक आंदोलन से संबंधित है जिसमें ये शहीद हो चुके थे? ए ऑप्शन है बिजोलिया, बी ऑप्शन है बेंगू, सी ऑप्शन है बर्ड और चार नंबर ऑप्शन है बीकानेर। तो ये बेंगू किसान आंदोलन में शहीद हो चुके थे। बीकानेर रियासत के दूधवा खारा व कांगड़ा गाँव वर्तमान में चूरू ज़िले के किसानों के जागीरदारों के जुल्मों के विरुद्ध शेखावाटी में एक किसान आंदोलन छेड़ा, जिसे शेखावाटी किसान आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, बिजोलिया किसान आंदोलन को व्यापक प्रचार देने वाले समाचार पत्र प्रताप के संपादक कौन थे? बिजोलिया किसान आंदोलन को व्यापक प्रचार देने वाले समाचार पत्र प्रताप है, उसका संपादक कौन था? तो एक नंबर ऑप्शन है Shri sorry Ganesh Shankar Chaturvedi, Rama Kishan Verma, C option है माणिक्यलाल वर्मा और चार नंबर ऑप्शन है रामलाल ओझा। तो इसका सही आंसर है गणेश शंकर विद्यार्थी हैं, वो प्रताप के संपादक थे। प्रताप नामक एक समाचार पत्र था बिजोलिया किसान आंदोलन में, उसके संपादक गणेश शंकर विद्यार्थी थे। अगला क्वेश्चन है, बिजोलिया आंदोलन चरणबद्ध तरीके से हुआ था, उस विकल्प का हमें चयन करना है जो इन चरणों में नहीं है।
एक नंबर ऑप्शन है अठारह सौ सत्तानवे से उन्नीस सौ पंद्रह और दो नंबर ऑप्शन है 1916 से 1923, तीन नंबर ऑप्शन है 1923 से 1941 और चार नंबर ऑप्शन है अठारह सौ अट्ठासी से अठारह सौ छियानवे। तो ये गलत है। चार नंबर जो ऑप्शन है वो इसका सही आंसर रहेगा। अगला जो क्वेश्चन है वो है राजस्थान में गोविंदगिरी के भगत आंदोलन का विस्तार मुख्यतः किस समुदाय के बीच था? राजस्थान में गोविंदगिरी के भगत आंदोलन का विस्तार मुख्यतः भील समुदाय के बीच में था, भील समुदाय के लिए था। सी ऑप्शन इसका सही होगा, भील। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान के किस क्षेत्र ने कृषक आंदोलन का प्रारंभ करने की पहल की थी? राजस्थान में कृषक आंदोलन की शुरुआत करने की पहल है वो मेवाड़ क्षेत्र में सबसे पहले हुई थी। तो इसका सही आंसर होता है मेवाड़ क्षेत्र। अगला जो क्वेश्चन है, शेखावाटी के ग्राम कटराथला कटराथल में 25 अप्रैल 1934 में किसके नेतृत्व में हजारों जाट महिलाओं ने किसान आंदोलन में भाग लिया था? तो 25 अप्रैल 1934 में किशोरी देवी के नेतृत्व में हजारों जाट महिलाओं ने शेखावाटी के ग्राम कटराथल में भाग लिया था, जिसकी जो मुख्य थी वो थी किशोरी देवी। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक किसको माना जाता है? राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक है वो विजय सिंह पथिक कहलाता है। ये क्वेश्चन सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। ये किशोरी देवी वाला क्वेश्चन भी पूछा गया क्वेश्चन है, दो बार पूछ, पूछा गया है सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड में भी, भी। अगला क्वेश्चन है, तलवार बंधाई क्या है? तलवार बंधाई है वो क्या है? तलवार बंधाई नए जागीरदार की गदिन सिनी के समय उत्तराधिकार के रूप में राज्य द्वारा लिया जाने वाला उत्तराधिकारी शुल्क है, जिसे तलवार बंधाई कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है। सूची फर्स्ट में आंदोलन व घटनाएं हैं, सूची सेकंड में आंदोलन कब हुए थे उनकी वर्ष दी गई है, हमें उनका मिलान करना है। बिजोलिया जो किसान आंदोलन हुआ था वो अठारह सौ सत्तानवे में शुरू हुआ था। उसके बाद में आता है सीकर आंदोलन। सीकर के अंदर जो एक घटना हुई थी उससे का समय है 1922। उसके आता है डाबड़ा कांड। डाबड़ा कांड की बात करें तो उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था डाबड़ा कांड। फिर आता है चंडावल। चंडावल 1945 में हुआ था। तो इस तरह से इनका मिलान है वो सही है। बिजोलिया अठारह सौ सत्तानवे में शुरू हुआ था, सीकर में हुआ था 1922 में, डाबड़ा कांड उन्नीस सौ सैंतालीस में और चंडावत है वो 1945 में हुआ था। उसके बाद में है डाबड़ा किसान आंदोलन डीडवाना नागौर में 13 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन शहीद हुआ था? डाबड़ा किसान आंदोलन हुआ था डीडवाना नागौर में 13 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को, जिसमें चुन्नीलाल शर्मा है वो शहीद हो गया था। चुन्नीलाल शर्मा है वो एक शहीद हुआ था। अगला क्वेश्चन है 1916 में किसने बिजोलिया किसान पंचायत का आयोजन किया था? 1916 में किसने बिजोलिया किसान पंचायत का आयोजन किया था? तो विजय सिंह पति ने।
पथिक ने, विजय सिंह पथिक ने 1916 में बिजोलिया किसान पंचायत का आयोजन किया था। तो इसका सही आंसर है विजय सिंह पथिक। अगला क्वेश्चन है, बिजोलिया के किसान आंदोलन को गांधी जी ने आशीर्वाद दिया था। बिजोलिया के किसान आंदोलन को गांधी जी ने 1920 में नागपुर अधिवेशन में आशीर्वाद दिया था, 1920 के नागपुर अधिवेशन में। अगला जो क्वेश्चन है, राजस्थान में जलियांवाला बाग की घटना से जाना जाता है। जलियांवाला बाग की घटना से जाना जाता है जहां ब्रिटिश सेना ने तेरह, सॉरी, सत्रह नवंबर 1913 को करीब 1500 कालीबाइयों को मार गिराया था, तो वो है मानगढ़ धाम डूंगरपुर। तो इसका सही आंसर है मानगढ़ धाम, जहां पर कालीबाइयों को मार गिराया था, लगभग 1500 कालीबाई थी, 17 नवंबर 1913 की बात है। अगला जो क्वेश्चन है, अठारह सौ तिरासी में गोविंद गिरी ने मेवाड़, डूंगरपुर, गुजरात और मालवा के भील ग्रासिया जाति के लोगों को संगठित करने के लिए किस सभा की स्थापना की थी? अठारह सौ तिरासी में गोविंद गिरी ने मेवाड़, डूंगरपुर, गुजरात और मालवा के भील ग्रासिया जाति के लोगों को संगठित करने के लिए संप सभा की स्थापना की थी। संप सभा की स्थापना की थी अठारह सौ तिरासी में गोविंद गिरी ने। अगला क्वेश्चन है, श्रीमती रमा देवी राजस्थान के किस किसान आंदोलन से संबंधित है? रमा देवी हैं वो राजस्थान के किस किसान आंदोलन से संबंधित है? एक नंबर ऑप्शन है बिजोलिया किसान आंदोलन, बी नंबर ऑप्शन है बीकानेर, सी ऑप्शन है बेंगू किसान आंदोलन और डी ऑप्शन है बर्ड किसान आंदोलन। तो श्रीमती रमा देवी हैं वो राजस्थान के बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित है। ए ऑप्शन इसका सही होगा और ये क्वेश्चन सैकेंड ग्रेड 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, ऐतिहासिक स्थल मानगढ़ राजस्थान के किस जिले में है? मानगढ़ धाम राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो बांसवाड़ा जिले में स्थित है। सेकंड ग्रेड 2018 में यह क्वेश्चन भी पूछा गया है। सत्रह नवंबर 1913 को मानगढ़ पहाड़ी बांसवाड़ा पर संप सभा की बैठक कर ब्रिटिश पुलिस द्वारा फायरिंग की गई थी, जिसमें 1500 से अधिक भील मारे गए थे। इसे राजस्थान का जलियांवाला हत्याकांड भी कहा जाता है। राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड मानगढ़ पहाड़ी बांसवाड़ा में संप सभा की बैठक पर ब्रिटिश पुलिस ने फायरिंग कर दी थी, जिसमें 1500 भील मारे गए थे। 17 नवंबर 1913 की बात है, मानगढ़ पहाड़ी बांसवाड़ा की। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित नहीं था? बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित नहीं था, सेकंड ग्रेड में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखिए पहला जो ऑप्शन है इनमें से बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित नहीं है। एक है छगनलाल या छगनराज भी बोलते हैं, चौपासनी वाला। फिर है विजय सिंह पथिक, दो नंबर ऑप्शन है विजय सिंह पथिक, तीन नंबर ऑप्शन है सीताराम दास और चार नंबर ऑप्शन है माणिक्यलाल वर्मा। तो इसका सही आंसर है छगनलाल, छगनराज या चौपास चौपासनी वाला। जो बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित नहीं है। बाकी विजय सिंह पथिक है, सीताराम दास है, माणिक्यलाल वर्मा है, ये सभी बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित है। अगला जो क्वेश्चन है, गोविंद गिरी के नेतृत्व में भील आंदोलन को दबाने के लिए मानगढ़ का जनसंहार किस वर्ष हुआ था? गोविंद गिरी के नेतृत्व में भील आंदोलन को दबाने के लिए मानगढ़ का जनसंहार है वो 1913 में हुआ था। तो इसका जो ईयर्स है वो 1913 है। अगला जो क्वेश्चन है, कौन बूंदी राज्य में हुए कृषक आंदोलन का नेता था? इनमें से कौन है जो बूंदी राज्य में हुए कृषक आंदोलन का नेता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है कि बूंदी राज्य में जो कृषक आंदोलन था, हुआ था उसका नेता कौन था? तो नैनूराम शर्मा व नैनूराम शर्मा, नैनूराम शर्मा या नैनूराम शर्मा भी बोल सकते हैं। द्वितीय श्रेणी शिक्षक में पूछा गया क्वेश्चन है 2018 में कि बूंदी राज्य में जो कृषक आंदोलन हुआ था उसका नेता कौन था? नैनूराम शर्मा। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित सूची में से उन नेताओं को चुनिए जिन्होंने बिजोलिया किसान आंदोलन में भाग लिया था। बिजोलिया किसान आंदोलन में भाग लिया था, इनमें से वो नेता हमें बताना है। सेकंड ग्रेड 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। एक नंबर पर है साधु सीताराम दास, दो नंबर ऑप्शन है विजय सिंह पथिक, तीन नंबर ऑप्शन है माणिक्यलाल वर्मा और चार नंबर ऑप्शन है नारायण जी पटेल। तो ये सभी हैं वो बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित है। साधु सीताराम दास, विजय सिंह पथिक, माणिक्यलाल वर्मा और नारायणी, नारायण जी पटेल। अगला क्वेश्चन है, शेखावटी ब्रिगेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? शेखावटी जो ब्रिगेड है उसका मुख्यालय झुंझुनू में है, तो इसका सही आंसर होगा झुंझुनू। दोस्तों ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे? वो है वैचारिक क्रिया अवस्था होती है। बात करें वैचारिक क्रिया अवस्था की, तो वैचारिक क्रिया अवस्था है वो सात से बारह वर्ष के बीच में होती है। सात से बारह वर्ष के बीच में वैचारिक क्रिया अवस्था होती है। मैं एक क्वेश्चन को लगभग वीडियो में डबल रिपीट करता हूँ। दो बार रिपीट करने से क्या होता है कि वह क्वेश्चन आपको जल्दी याद हो जाता है। दूसरी बात, अगर आप एक बार वीडियो देखते हैं तो वह क्वेश्चन आप दो बार पढ़ चुके होते हैं। अगर आप वीडियो दो बार देखते हैं तो वह क्वेश्चन चार बार रिपीट हो जाता है। इसलिए मैं एक क्वेश्चन को दो बार दोहराता हूं ताकि आपको जल्दी याद हो जाए। तो वैचारिक क्रिया अवस्था सात से बारह वर्ष हो गई। उसके बाद में है जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल कहा गया है। जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल माना गया है शैशव, शैशव अवस्था को। शैशव अवस्था को जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल कहा गया है। अगला है सीखने का आदर्श काल कहा गया है। सीखने का आदर्श काल, सीखने का आदर्श काल शैशव अवस्था ही है और जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल भी शैशव अवस्था है। तो अगला क्वेश्चन है, गैंग एज टोली की आयु कहा गया है।
टोली की आयु किसे कहा गया है? बाल्यावस्था को। बाल्यावस्था को टोली की आयु कहते हैं गेंगेज। अगला क्वेश्चन है, खेल की आयु कहा गया है। खेल की आयु किसे कहते हैं? बाल्यावस्था। आपको पता है बाल्यावस्था खेल की आयु है। अगला जो क्वेश्चन है, गोल्डन एज स्वर्ण काल कहा गया है। गोल्डन एज, गोल्डन एज किशोरावस्था। किशोरावस्था क्या है? गोल्डन एज है। खेल की आयु बाल्यावस्था है, गोल्डन एज किशोरावस्था। अगला क्वेश्चन है, मिथ्या परिपक्वता का काल क्या है? मिथ्या परिपक्वता का काल क्या है? तो बाल्यावस्था। बाल्यावस्था है वो मिथ्या परिपक्वता का काल है, परिपक्वता का काल है बाल्यावस्था। अगला जो क्वेश्चन है, वीर पूजा की प्रकृति किसे किसे अवस्था में होती है? वीर पूजा, वीर पूजा की जो अवस्था मानी गई है वो है किशोर अवस्था। वीर पूजा की जो प्रवृत्ति बच्चे में आती है वो किशोर अवस्था में ज़्यादा आती है, इसलिए किशोरावस्था इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिद्वंद्वात्मक सामाजिकरण का काल क्या है? प्रतिद्वंद्वात्मक सामाजिकरण का काल क्या है? वो है बाल्य अवस्था। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा में शिक्षा में पूर्ण से अंश की ओर, शिक्षा में पूर्ण से अंश की ओर पद्धति मनोविज्ञान के किस संप्रदाय की देन है? शिक्षा में पूर्ण से अंश की ओर पद्धति मनोविज्ञान की जो गेस्टाल्ट, गेस्टाल्ट संप्रदाय है उसकी देन है। गेस्टाल्ट संप्रदाय शिक्षा में पूर्ण से अंश की ओर। अगला जो क्वेश्चन है, दमन के स्थान पर पुरस्कार द्वारा व्यवहार सुधारने की बात मनोविज्ञान के किस संप्रदाय द्वारा कही गई है? दमन के स्थान पर पुरस्कार द्वारा व्यवहार सुधारने की बात मनोविज्ञान के किस संप्रदाय द्वारा कही गई है? तो व्यवहारवादी संप्रदाय के द्वारा कही गई है, व्यवहारवादी संप्रदाय। अगला क्वेश्चन है, संवेग सभी प्रकार के विकास की रीढ़ है, यह कथन किसका है? संवेग सभी प्रकार के विकास की रीढ़ है, तो यह कथन पावलोव का है। पावलोव ने कहा था संवेग सभी प्रकार के विकास की रीढ़ है। अगला क्वेश्चन है, मैकडूगल के अनुसार संवेग होते हैं। मैकडूगल के अनुसार संवेग कितने होते हैं? तो चौदह होते हैं। मैकडूगल के अनुसार संवेग चौदह होते हैं। अगला क्वेश्चन है, वाटसन ने नवजात शिशु में कौन कौन से संवेग बताए हैं? वाटसन ने नवजात शिशु में कौन कौन से संवेग बताए हैं? तो वाटसन ने नवजात शिशु में भय, क्रोध और स्नेह, भय, क्रोध और स्नेह संवेग बताए हैं। वाटसन ने नवजात शिशु में भय, क्रोध, स्नेह। अगला क्वेश्चन है, ब्रिजिस ने नवजात शिशु में कौन सा संवेग बताया है? ब्रिजिस ने नवजात शिशु में उत्तेजना संवेग बताया है, उत्तेजना संवेग। अगला क्वेश्चन है, सुझाव साधारण आदेश से उत्तम होता है, यह कथन किसका है? सुझाव है वह साधारण आदेश से उत्तम होता है, तो यह कथन है डमविल का। डमविल ने कहा सुझाव साधारण आदेश से उत्तम होता है, डमविल के द्वारा कहा गया था। अगला क्वेश्चन है, अनुकरण दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल है, यह कथन किसका है? अनुकरण दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल है, तो यह कथन रेबर्न का है, रेबर्न का। अनुकरण दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल है, ये रेबर्न ने कहा था। अगला क्वेश्चन है, बालक सामाजिक व्यवहार को अनुकरण द्वारा बहुत सरलता से सीख लेता है, यह कथन किसका है? बालक सामाजिक व्यवहार को, बालक सामाजिक व्यवहार को अनुकरण द्वारा बहुत सरलता से सीख लेता है, यह फ्लेमिंग ने कहा था, फ्लेमिंग ने कहा था। अगला क्वेश्चन है, दूसरे के कार्यों का व्यवहारों को जानबूझकर अपनाना क्या कहलाता है? अगर दूसरे के कार्य और जो व्यवहार है उनका हम जानबूझकर अपनाते हैं बच्चे, तो उसे अनुकरण बोला जाता है। उसे क्या बोला जाता है? अनुकरण। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा की डाल्टन पद्धति कौन सी प्रणाली पर आधारित है? शिक्षा की जो डाल्टन पद्धति है वो कौन सी प्रणाली पर आधारित है? तो वो है खेल प्रणाली पर आधारित है शिक्षा की डाल्टन पद्धति। अगला क्वेश्चन है, जीविकोपार्जन के लिए खेला गया खेल क्या कहलाता है? जीविकोपार्जन के लिए खेला गया खेल है वो कार्य कहलाता है, कार्य। अगला क्वेश्चन है, खेल कार्य में एक प्रकार का आनंद है, यह कथन किसका है? खेल कार्य में एक प्रकार का आनंद है, यह वेलेंटाइन का कथन है, खेल कार्य में एक प्रकार का आनंद है। अगला क्वेश्चन है, खेल साधारणतः अतिरिक्त शक्ति का प्रदर्शन माना जाता है, तो यह कथन किसका है? तो यह कथन नन का है। खेल साधारणतः अतिरिक्त शक्ति का प्रदर्शन माना जाता है, तो यह कथन नन का है। अगला क्वेश्चन है, खेल संवेगों को स्थिरता प्रदान करने में सहायता देता है, तो यह कथन किसका है? खेल संवेगों को, खेल संवेगों को स्थिरता प्रदान करने में सहायता देता है, यह कथन स्किनर एवं हेनरी ने दिया था कि खेल संवेगों की स्थिरता प्रदान करने में सहायता देता है, स्किनर और हेनरीमन, हेरीमन। अगला क्वेश्चन है, खेल से मेरा अभिप्राय किसी कार्य को पूर्ण हद से करना है, यह कथन किसका है? तो हेनरी कॉन्डवेल कुक ने, हेनरी, हेनरी कॉन्डवेल कुक ने कहा खेल से मेरा अभिप्राय किसी कार्य को पूर्ण हद से करना है, यह कथन दिया था हेनरी कॉन्डवेल कुक ने। अगला क्वेश्चन है, खेल प्रकृति की शिक्षणशाला है, यह कथन किसका है? खेल प्रकृति की शिक्षणशाला है, खेल प्रकृति की शिक्षणशाला कार्लस ने कहा था, कार्लस ने कहा खेल प्रकृति की शिक्षणशाला है। अगला क्वेश्चन है, विकास में भाव निहित रहता है, विकास में भाव निहित रहता है अभिवृद्धि का, अभिवृद्धि का विकास में भाव निहित रहता है। अगला क्वेश्चन है, विकास के दो प्रमुख कारण है, विकास के दो प्रमुख कारण कौन कौन से? एक तो परिपक्वता है, एक है अधिगम। विकास के दो प्रमुख कारण है परिपक्वता व अधिगम। अगला क्वेश्चन है, बालिकाओं का मानसिक विकास बालकों की अपेक्षा क्या होता है? शीघ्र होता है, शीघ्र होता है। बाल, बालिकाओं का मानसिक विकास बालकों की अपेक्षा शीघ्र होता है। अगला क्वेश्चन है, विकास जीव और उसके वातावरण की अंतःक्रिया का प्रतिफल है, यह कथन किसका है? विकास जीव और उसके वातावरण की अंतःक्रिया है, यह अंतःकरण क्रिया का एक प्रतिफल है, यह स्किनर ने कहा था। स्किनर ने विकास जीव और उसके वातावरण की अंतःक्रिया का प्रतिफल है, ऐसा कहा था स्किनर ने। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार के बच्चों की आयु जो I Q है, I Q sorry I Q है वो सौ होती है। I Q सौ होती है, वो है सामान्य। सामान्य बच्चों की जो I Q है वो सौ होती है। किस प्रकार के बच्चों की I Q पचासी होती है? तो पचासी होती है पिछड़े वर्ग के जो बच्चे होते हैं, जो जिनको कम याद रहता है, जिनकी आयु I Q है वो एक पिचासी होती है। जिनको कम समझ में आता है, कम याद रहता है, उनकी I Q पिचासी होती है। अब आप देख लीजिए आपकी I Q I Q है वो क्या है। अगला जो क्वेश्चन है, शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य क्या है? शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य है व्यक्तित्व का विकास। व्यक्तित्व का विकास शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य है। अगला क्वेश्चन है, बच्चों के अंगूठा चूसना, जीभ चाटने आदि का कारण क्या होता है? तो ये स्वप्रभाव, स्वप्रभाव होता है। बच्चे अगर अंगूठा चूसते हैं, जीभ चाटते हैं तो ये स्वप्रभाव होता है। अगला क्वेश्चन है, किस विधि में एक ही बालक का अध्ययन किया जाता है? जो लंबात्मक विधि है, लंबात्मक, लंबात्मक विधि में केवल बालक का, एक ही बालक का अध्ययन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किशोरी के द्वंद्व उभरने का मुख्य कारण होता है। किशोरी के द्वंद्व उभरने का मुख्य कारण होता है अवसरों की प्रतिकूलता। अवसरों की प्रतिकूलता किशोरी के द्वंद्व उभरने का मुख्य कारण होता है। आज के जो क्वेश्चन है वो आपको कैसे लगे, अच्छे लगे हो तो वीडियो लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लेना। साथ ही इस वीडियो को बताना कि आपको कैसा लगा, आपके क्वेश्चन है वो जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं वो क्वेश्चन कैसे हैं। और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि इससे अच्छे क्वेश्चन भी आपको आगे मिलने वाले हैं। इसलिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल सेलेक्ट कर लें। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।